नवस्कार, राशी चक्र में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है, मैं हूँ प्रवेण मिस्त्र आईए जानते हैं आज आपके सितारे आपके लिए क्या लेकर आए हैं सबसे पहले बात आज के पंचांकी चैत्र मास चल रहा है, क्रश्न पक्ष है, द्वादसी तिती रहेगी सुबह दस बच कर उननिस मिनट तक फिर त्रियोदसी तिती प्रारम हो जाएगी शत्र बिंशा नचत्र रहेगा दोपहर तीन बच कर उनन्तालिस मिनट तक फिर पूर भादपद नचत्र शुरू हो जाएगा चंद्रमा कुम्ब राश में कोचर कर रहे हैं, भगवान शूर मीन राश में विराजमान है आज अभिजीत महूर्त का समय होगा सुबह ग्यारा बच कर अठावन मिनट से दोपहर बारा बच कर उन्चास मिनट तक राहुकाल का समय होगा सुबह नौ बच कर चौदा मिनट से सुबह दस बच कर उन्चास मिनट तक दिशा शूल है पूरु दिशा चले शुरू करते हैं आपका राशी फल सबसे पहले बाद मेश राशी की मेश राशी वालों के लिए धहरे से काम करने का दिन है परिवार वालों की बातों को अनसुना ना करें सेहत का ध्यान रखना होगा लंबी दूरी की यात्रा आज ना करें खुद के विवेक से निर्ने ले तो लाब होगा व्यापार में खर्चे आपके बढ़ेंगी जरूरी टिप जल्दवाजी से बचे शुबरंग गेरुआ उपाय हनुमान चालीसा का पाट करें ब्रश राशी नए सिरेव से योजना बनाने का समय है पुराने संबंधु में नई जान आईगी घर परिवार में खुशाली बढ़ेगी नौकरी में उन्नती का योग है नए लोगों से संबर्क बनेगा व्यापार में लाब होगा जरूरी टिप अहंकार से बचें शुबरंग क्रीम उपाय उम नमः शिवाय का 108 बार जाब करें मिथ उन्राशी परिवार से संबंधित काम पूरे होंगे अपने खर्चों को कंट्रोल करना होगा धन प्राब्ती के आउशर आपको मिलेंगे सकर आत्मक सोच के साथ आगे बढ़ें लगातार बढ़ रहा खर्च आपको परिशान कर सकता है सावधान रहें व्यापार में लाब का योग है जरूरी टिप क्रोध से बचें शुबरंग गुलाबी उपाय गव माता को हरा चारा खिलाएं करकराशी अपने काम पर ध्यान देना होगा धन की प्राप्ती होगी यात्रा के योग बन रहे हैं भागे का साथ मिलेगा नए लोगों से मुलाकात होगी व्यापार में स्थिती बहतर होगी जरूरी टिप इगो से बचें शुबरंग सफेद उपाय दुरगा चालीशा का पाट करें सिंग राशी प्रापर्टी से समधित लाप होगा काम को लेकर व्यस्त रहेंगे आपके दोस्त आपकी मदद करेंगे रुका हुआ पैसा मिलेगा नए सिरे से रिष्टे शुरू होगे व्यापार में नए निवेश से बचें शुबरंग जरूरी टिप कम बोलें शुबरंग मरून उपाय सुन्दर कांड का पाठ करें कन्या राशी परिवार की सला से फैसले करें आपको धनलाब होगा काम में चुनोतियां आएंगी साहस के साथ सामना करना होगा किसी से जगडा करने से बचें व्यापार में लाब का योग बन रहा है कंट्रोल करें शुबरंग हरा उपाय किसी मंदिर में धूप का दान करें अब वक्त है आपके सवाल का हमें सवाल मिला है कुनाल वर्मा का कुनाल वर्मा की डेटा बर्थ है साथ अक्टूबर 1996 जन्म का समय है सुबह 8 बज कर 10 मिनट और जन्मिस्थान इनका अमरावती महराष्ट का है इनका सवाल ये है कि ये जॉब करते हैं लेकिन इनकी जॉब बार बार छूड जाती है बार बार इन्हें जॉब बदलनी पड़ती है नई जॉब ढूनने पड़ती है नौकरी में स्थिर्ता नहीं है आपका जन्म आशलेशा नच्छत्र के प्रथम चरण में हुआ है, इस समय आपकी शुक्र की महादसा चल रही है, जो फरवरी 2018 से शुरू हुई है, और फरवरी 2038 तक चलेगी, और शुक्र की महादसा में मंगल की अंतरदसा फरवरी 2024 से अप्राइल 2025 तक चलेगी, जौब बार-बार छूड जाती है, फिर आपको नई जौब तलाशनी पड़ती है, समझ गए आपका सवाल, देखिए, आपकी कुंडली में दसमे घर का स्वामी चंद्रमा है, और चंद्रमा वहीं 18 डिगरी का बैठा हुआ है, मंगल के साथ, क्या उपाय करना आपको, प्रति दिन भगवान शिव का पूजन करना शुरू करिए, और भोले नाथ से प्रातना करिए, जो आपकी परिशानी है वो दूर हो, तो भगवान शिव के मंदिर जाए, भोले नाथ को जल चढ़ाए, तिलक लगाए और बेल पत्र चढ़ाए, आरति करिए, और नमा शिवाय मंत्र का 11 माला वहीं बैठकर रुद्राक्ष की माला से जाब करिए, ये नियमित रूप से करेंगे, तो आपकी ये जो परिशानी ह तो आपके मन में भी सवाल हो, तो कमेंट बॉक्स में अपनी पूरी बर्थ डिटेल जन्म की इतारिए, जन्म स्थान, जन्म समय लिखे और सवाल लिखकर छोड़ दीजे, वहां से हम उठाएंगे और आगे आने वाले कारक्रम में शामिल करेंगे, तुला राशी, करियर पर ध्यान देना होगा, नए लोगों से मुलाकात होगी, आपको उन्नति के नए रास्ते मिलेंगे, धना होगा, रिस्तेदारों से संबंधों में सुधार होगा, व्यापार में नुकसान हो सकता है, इसलिए बहुत सावधान रहें, जरूरी टिप, जल्दवाजी से बचे, शुबरंग, क्रीम, उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें, ब्रिश्चिक राशी, धन की स्थिती सुधारने का प्रयास तेज करते हैं, नेतित चमता आपकी और बढ़ेगी, परिवार से सपोर्ट मिलेगा, सेहत में सुधार होगा, बहुत दिनों से जो अटका हुआ काम है, वो पूरा होगा, जो लोग बिजनस करते हैं, व्यापार म लाब का योग बन रहा है, जरूरी टिप आलस्य से बचें, शुबरंग लाल, उपाय किसी गरीब को फल दान करें, धनुराशी, करियर के छेत्र में महनत बढ़ाना होगा, धार्मिक कारियों में रूची बढ़ेगी, परिवार में चल रहे मतभेद दूर होगी, संतान से ख व्यापार में तरक्की के मौके मिलेंगे, जरूरी टिप क्रोध से बचें, शुबरंग हलका हरा, उपाय किसी मंदिर में एक किलो मिसरी दान करें, मकर राशी, भागे का सपोर्ट मिलेगा, लोग आपके काम की तारीफ करेंगे, समाज में सम्मान बढ़ेगा, मित्रों से मुलाकात होगी, प्रापर्टी से संबंधित लाब का योग है, जो लोग बिजनस करते हैं, व्यापार में लाब का योग भी आपके लिए बन रहा है, जरूरी टिप आलश्य से बचें, शुबरंग, सफेद, उपाय, किसी गरीब क भोजन दान करें, कुम्भराशी, विदेश से संबंधित काम बनेंगे, काम का आज में सफलता मिलेगी, परिवार के साथ वक्त बितेगा, मन की टेंशन दूर होगी, लंबी दूरी की यात्रा से बचें, व्यापार में नुक्सान हो सकता है, जरूरी टिप इगो से बचें, शुबरंग नीला, उपाय पक्षियों को दाना खिलाएं, मीन राशी, मन की परिशानी दूर होगी, धन कमाने के नए रास्ते बनेगी, प्रापर्टी खरिदने की योजना बनेगी, मित्रों से मदद मिलेगी, मान सम्मान बढ़ेगा, व्यापार में इस्थिती में सुधार होगा, जरूरी टिप जल्दवाजी से बचे, शुबरंग के सरिया, उपाय चीटियों को आटे में गुड मिलाकर खिलाएं, राशी चक्र में आज बस इतना ही, कल फिर होगी आप से मुलाकात, जिन लोगों का आज जनम दिनें, उन्हें जनम दिन की बहुत-बहुत आपका आने वाला साल शुब हो, नवस्कार